मैं आज आभार व्यक्त करता हूँ महान देश की महान जन्ता का मैं आज धन्यवाद अरपित करता हूँ देश के कोटी कोटी नागरिकों का धन्यवाद इसलिए नहीं कि उन्होंने चुनावों में भारतिये जन्ता पार्टी को इतनी बड़ी सफलता दी है इसके लिए तो वो हकदार है ही दन्यवाद इसलिए क्योंकि लोग तंत्र के इस्तमहान परव को हम सभी ने मिलकर बहुत उत्सा से मनाया है चुनाव बले ही कुछ सीटों पर हुआ हो कुछ खेत्रों में हुआ हो लेकिन कल सुबह से लेकर देर रात तक पूरे देश की नजरें टीवी पर थी पीटर पर थी चुनाव आयोग की वेबसाइट पर थी लोग कंत्र के परती हम भारतियों की जो आस्था है उसकी मिसाल पूरी दुनिया में कहीं नहीं मिलती चुनाव नतिजों में हार जीत अपनी जगह है लेकिन चुनाव की ये प्रक्रिया हर भारतिय के लिए गवरव का विशय है इसलिए पूरे देश को बढ़ाई देता हूँ कोटी कोटी देश वाचियों का धन्यवाद करता हूँ इस चुनावों को सफलता पुर्वक शांती पुर्वक संपन कराने के लिए चुनाव आयोक, देश के सुरक्षा बल और स्थानिय प्रशासन भी बधाई के पात्र है कुछ चीजे तो हम देश में भूल गए आपको पता होगा पहले जब चुनाव होते तो दूसरे जिन क्या खबर आती थी हेडलाइन इतने बूत लूट लिये गए, इतने बूत में री पोलिंग होगा आज हेडलाइन होती है पहले से इतना परसंटेज पोलिंग बढ़ा पुरूसों से महलाओं का पोलिंग बढ़ा पोलिंग बूत से व्यवस्ताओं से लोग यहने पुरानी चीजें बिहार में चुनाव मतलब इतने लोग मारे गए, इतने बूत लोग यही खबर रहती थी एक भी पोलिंग बूत में री पोलिंग न होना शांति पुर्ण मतदान होना और कोरोना के कारण मतदान कम होगा यह सारी आशंकाओं को जहां जहां चुना हुआ लोगों ने निरस्ट कर दिया, यही तो देश की ताकत है कोरोना के इस संकट कान में यह चुनाव कराना आसान नहीं था लेकिन हमारी लोगतांत्रिक व्यवस्ताएं इतनी शसक्त हैं पारदर्सी हैं कि इस संकट के बीज भी उन्होंने इतना बड़ा चुनाव करा करके दुनिया को भी भारत की ताकत की पहचान कराई है